नमस्कार, इनक्रेडिबल अलीराजपुर के इस एपिसोड में आपका स्वागत है। इसमें आज हम आपको एक ऐसी दुर्लभ जगह के बारे में बताएंगे जो अभी तक छिपी हुई है। हम इस समय तीती गांव में मौजूद हैं और यहाँ पर एक एक शख्स को एक सपना आता है और उस सपने के बाद उसे ये हुक्म मिलता है कि वो एक ख़ास जगह पर खुदाई करे, वहाँ पर एक बावड़ी है और वहाँ पर उसको कई सारी धार्मिक प्रतिमाएं प्रतिमाएं मिलेंगी, भगवानों की प्रतिमाएं मिलेंगी। खुदाई हुई और प्रतिमाएं निकली। पुरातत्व विभाग को इसकी कोई जानकारी नहीं है, सरकार को इसकी कोई जानकारी नहीं है, लेकिन ये जानकारी आपको जानना बेहद ज़रूरी है। आइए मेरे साथ और जानते हैं तीती के इस खास धार्मिक स्थल को। तो मैं आ गया हूँ तीती गांव के पटेल फलिए में और ये जो आप मेरे पास ये एक कुआं सा देख रहे हैं, दरअसल ये प्लेन हुआ करता था और एक शख्स को सपना आया और ये कहा गया कि इसकी खुदाई करो, यहाँ पर भगवान की मूर्तियाँ निकलेंगी। और उसके बाद पहले मैनुअल तरीके से फिर जेसीबी से इसकी खुदाई की गई, कई मूर्तियाँ निकली हैं और अभी भी आप देख सकते हैं तो ये जो अवशेष हैं ये मूर्तियों के ही अवशेष हैं। थोड़ा जूम करके आप देखेंगे तो कई सारी देवी देवताओं की प्रतिमाएं भी उस पत्थर पे आपको दिखाई दे रही हैं। अनुमान है कि दर्जनों यहाँ पर और प्रतिमाएं मौजूद हैं और इसको देख के साफ लगता है कि यहाँ पर कोई न कोई बावड़ी रही होगी और उस बावड़ी में इन प्रतिमाओं को कई सालों पहले फेंका गया होगा। तो पहले आप ये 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 यहाँ से एक सीन देखिए कि जो निकली हैं इस बावड़ी से वो प्रतिमाएं कौन-कौन सी हैं। ये देखिए, एक ये प्रतिमा है, थोड़ा सा आप वहाँ देख पा रहे हो तो वहाँ एक प्रतिमा है और यहाँ पूरी सीरीज आप देख सकते हैं। ये जो आप सीरीज देख रहे हैं, ये गांव वालों ने एक बाकायदा चबूतरा बना दिया है जो यहाँ के भक्त हैं और यहाँ एक बैठक व्यवस्था हो गई है, पूजा पाठ होती है, भजन होते हैं, भागवत कथा भी हो चुकी है। तो जूम करके आप बताइए कि कितनी जो प्रतिमाएं यहाँ पे आपको दिखाई दे रही हैं ये यहाँ पर पहुँची हैं।
तो आज से करीबन तीन महीने पहले, यानी कि नवरात्रि में 2019 में ये सपना आया था और ये आप फिर से एक बार देखिए, ये वो अब बावड़ी की शक्ल दिखने लगी है। पहले ये प्लेन जगह हुआ करती थी जहाँ पे हम खड़े हैं उसी तरीके से। और ये देखिए यहाँ पर ये जो यहाँ से जितने भी मूर्तियाँ निकली हैं उनको यहाँ पर स्थापित किया गया है। आपको इन मूर्तियों के बारे में मैं बताऊंगा। ये जो मूर्ति आप देख रहे हैं ये गणेश जी की मूर्ति है। हिंदू संस्कृति में प्रथम देव माने जाते हैं। और यहाँ अन्य जो मूर्ति आप देख रहे हैं उनमें कुछ का क्षरण हो गया है, लेकिन साफ दिखाई दे रहा है कि ये घोड़े हैं, ऊंट की शक्ल भी है, ये लक्ष्मी देवी की मूर्तियां भी बताई जाती हैं और ये ग्रामीणों की ओर से पूजा पाठ भी हो रहा है। ये देखिए, ये जो तलवार दिखाई दे रही है ये एक शायद कालिका माता की मूर्ति है और ऐसी ही अन्य मूर्तियां यहाँ पर आप देख सकते हैं। हनुमान जी की ये मूर्ति है, बाकायदा पूजा पाठ भी यहाँ पे होता है। ऐसे पिलर भी यहाँ पर मिले हैं जिसपे किसी न किसी देवता का चित्र अंकित है। और ये जहाँ मैं खड़ा हूँ ये चबूतरा बना दिया है ग्रामीणों ने। यहाँ बैठ के वो भक्ति भाव पूजा पाठ करते हैं। ये यज्ञ वेदी भी यहाँ पर एक बनाई गई है, यहाँ बाकायदा हवन भी होता है। थोड़ा सा इतिहास की ओर मैं आपको ले जाना चाहूँगा। इतिहास ये है कि इसे इसकी स्पष्ट धारणाएं नहीं है, स्पष्ट इतिहास नहीं है, लेकिन ये माना जाता है कि महमूद गजनवी ने, जिसे कि मूर्ति भंजक भी कहा जाता है, उसने सन 1000 से लेकर 1026 के बीच में भारत में 17 बार हमले किए थे और उसके निशाने पे भारत के मंदिर हुआ करते थे। वो मंदिरों को तहस नहस कर देता था, जो देवी देवताओं की प्रतिमाएं हैं उनको तहस नहस करके गड़वा देता था, नदी नालों में फिकवा देता था, कुएं बावड़ी में फिकवा देता था। बताते हैं कि 1026 में उसने अपना अंतिम आक्रमण किया था, 1027 में उसकी मौत हो गई थी और उस समय उसके निशाने पे गुजरात का सौराष्ट्र था। और बताया जाता है कि वो इसी इलाके से, यानी कि जहां हम खड़े हैं इसी इलाके से गुजरा था और लक्ष्मणपुर, जिसे आज लक्ष्मणी कहा जाता है, वहाँ पे करीबन 1000 छोटे बड़े जैन और हिंदू मंदिर हुआ करते थे। उस पूरे लक्ष्मणपुर को उसने तहस नहस कर दिया था, धराशायी कर दिया था और उसकी तमाम मूर्तियां इस इस इलाके में इधर उधर फिकवा दी थी। आज भी लक्ष्मणी के 10 किलोमीटर के सराउंडिंग इलाके में जब आप खुदाई करते हैं तो कहीं न कहीं देवी देवताओं की प्रतिमाएं मिल जाती हैं।
तो लक्ष्मणी से बेहद करीब है ये तीती, करीबन चार या पाँच किलोमीटर की दूरी पे है। और एक पुरानी बावड़ी जो कि ढक चुकी थी उसमें ये मिली है। एक स्वप्न के जरिए ये प्रकट हुई हैं। एक एक शख्स को स्वप्न आया और कहा गया कि यहाँ पर देवी देवता की प्रतिमाएं हैं, निकालिए। तो ये अनुमान यही है, स्पष्ट तौर पे नहीं कहा जा सकता कि महमूद गजनवी के हमले में ये सारी मूर्तियाँ एक बावड़ी में फेंकी गई होंगी। अब वो अलग-अलग तरीके से प्रकट हो रही हैं, लेकिन जो भी हो, चूँकि प्राण प्रतिष्ठा इन मूर्तियों की रही होगी और इसीलिए ईश्वर, चूँकि हिंदू संस्कृति में माना जाता है कि कण कण में बसे हैं राम या ईश्वर, तो प्रकट हुए हैं। लेकिन विडंबना ये है कि तीन महीने से ज़्यादा का वक्त हो गया है, प्रशासन का कोई अफसर पटवारी यहाँ पे नहीं आया, न समाज के जिम्मेदार धनाढ्य लोग, राजनीतिक लोग, लोगों ने यहाँ का रुख किया कि इस जगह को थोड़ा सा पवित्र जगह बना दिया जाए, एक सुरक्षित जगह बना दिया जाए, एक मंदिर बन जाए जहाँ पर ये फिर से प्रतिष्ठा हो सके। पुरातत्व विभाग इस सब के बीच में कहाँ है वो भी पता नहीं है। यहाँ जो लोग सेवा कर रहे हैं वो बेहद गरीब हैं, मजदूरी करते हैं या किसानी करते हैं। अपने स्तर पर चंदा करके जो भी कर सकते थे उन्होंने ये किया है, लेकिन अब जिम्मेदारी सरकार की है, प्रशासन की है, पुरातत्व विभाग की है। कुछ लोगों से मैं आपकी बात कराऊंगा। मेरे साथ इस समय बहादुर मौजूद हैं। आप देखिए, इनका मैं परिचय करा दूं। ये अब यहाँ के सेवादार हैं, एक तरह से पूरे पुजारी हैं यहाँ के। यही वो शख्स हैं जिनको आज से चार महीने पहले सब स्वप्न आया था और इनसे जानते हैं पूरी डिटेल क्या है। क्या नाम है आपका?
बहादुर।
तो बहादुर भाई, क्या कहानी है? आप कहाँ पे थे जब आपको सपना आया?
ये गुजरात में मतलब में तो फिर सपने आया थे।
हम्म।
तो फिर वो गुजरात में आती रही घर पे। तो वो हनुमान जी कह रहे कि तो यहाँ वो बावड़ी है।
हम्म।
तो बावड़ी के पानी अंदर लेके भर लेने भराई में तो कैन लेके बाहर निकली।
हम्म।
तो फिर वो ठुटड़ा मैं दे दो। यहाँ को दो वो दो तीन दिन में के खुदा दे। तो मैं नानपुर गई। नानपुर का दो जेसीबी लाई। तो जेसीबी वाल खुदाड़ दे दिया।
हम्म।
तो फिर नवरात्रि में फिर वो बताने में लग गई सपने।
हम्म।
तो फिर उसको पानी उस्टाड़िया पानी नाले में छोड़ दे दो। नहीं होते न वो यहाँ खुदने लगी। तो खुदे में बेटा तू पानी उस्टाड़ दे आपे आप दिखाई जासे। कहते होते मैं पानी उस्टाड़ी तो मूर्ति आपे आप दिखाएगी।
हम्म।
फिर होते उसको निकालना दो चार दिन मानसे के बुलाई मैं बाहर निकाल दी।
हम्म।
तो कौन कौन सी भगवान की मूर्ति यहाँ पे निकली है?
ये है वो खुड़ियल माता ने वो नेवा माता ये आया माता।
हम्म। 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 हनुमान जी।
इतने निकले। हाँ वो उसमें वो घोड़ेल में एक रामदेव नु घोड़े ये बोल रहे बाकुन पता ही नहीं दी रहा वो उसमें कि नाव नहीं बता रहे।
हम्म। अच्छा अभी अभी हमने देखा बावड़ी में अभी भी कुछ है क्या अब कोई सपना आता है?
ये कलका माता नु बता रहे एक ही बता रहे फिर, फिर अभी नहीं बता रहे पुन एक और बता रहे दूसरी तो वो निकल रही।
हम्म हम्म। तो अब यहाँ पे क्या पूजा पाठ वगैरह होती है?
पूजा पाठ होती है यहाँ सुबह शाम।
और ये चबूतरा किसने बनवाया कैसे हुआ?
ये ये वो मैं बनाया गाँव में चंद लेने गई तो चंद पाड़ के यहाँ उटला बना दिया उसको।
हम्म हम्म हम्म
फिर तेने पूजा पाठ चालू रखे रहे सुबह शाम।
हम्म। तो ये वो शख्स थे जिनको सपना आया था और उन्होंने अपनी पूरी बात बताई है। अभी भी जो बावड़ी है उसकी अगर खुदाई हो पुरातत्व विभाग द्वारा व्यवस्थित तरीके से तो इनका कहना है कालिका माता मंदिर की प्रतिमा और है, लेकिन हमको जो अवशेष दिखाई दे रहे हैं उसमें काफ़ी कुछ और मिलने की संभावना है। अपने राज्य का गौरव हो सकता है ये स्थान, लेकिन ज़रूरत है जागने की सरकार की, पुरातत्व विभाग की। तो तीती गांव के कुछ और लोग मुझ यहाँ पे मौजूद हैं इस स्थल पे, उनसे हम बात करेंगे। क्या नाम है आपका?
मेरा नाम हेमर सिंह डावर है।
हम्म।
मैं ग्राम तीती का रहने वाला हूँ।
अच्छा, यहाँ के बारे में अब आपका क्या सोचना है? धार्मिक स्थल बन गया है।
यहाँ के लिए हमको ये सोचना है कि अधिक से अधिक लोग मंदिर के लिए सहयोग करें और मैं मेरी तरफ से आज सबके सामने ऐसा प्रयास कर रहा हूँ कि एक ट्रिप मेरी तरफ से ईंटें इस बाउंड्री के लिए देना चाहता हूँ।
हम्म।
और मैं कुछ लोगों से आह्वान भी करना चाहता हूँ जो समझदारी से मतलब भगवान के प्रति आस्था रखते हैं तो कुछ भी जो मैं उसके दिल से मतलब जो भी दान दक्षिणा दे और उस मंदिर के अच्छे से अच्छा स्वच्छ जगह बनाने की कोशिश करे, यही मेरी सबसे इच्छा है।
हम्म। बहुत बढ़िया, अच्छी सोच है आपकी।
यहाँ के समाज को मैं कहना चाहता हूँ कि यहाँ पे आए और इस नए मंदिर का निर्माण करें और प्रशासन से भी यही मांग है हमारी कि यहाँ पे जितने भी लोग सम, इस माध्यम से मेरी बात समझ रहे हैं, उन्हें लगना चाहिए इस तीती गांव में इतनी अच्छी जगह हमें सपने में भी नहीं मिलेगी, यह हमारी सोच है। और मेरा नाम नीलेश मौर्य, नानपुर।
क्या नाम है आपका? बहुत बढ़िया। आप बताओ, आप क्या सोचते हैं, ध्यान होना चाहिए ना सरकार का?
ध्यान होना चाहिए सरकार पे।
अभी क्या स्थिति है?
अभी कोई नहीं यहाँ पर तो अधिकारी कोई आया नहीं अभी फ़िलहाल में।
हम्म।
तो इसके मंदिर बनना चाहिए।
हम्म।
गाँव में धर्म परिवर्तन भी होएगा और जागृत होएगा गाँव में।
हम्म। हम्म।
क्या नाम है आपका?
मुका मौर्य।
अब ये हमारे संवाददाता हैं नानपुर के जितेंद्र वाणी, इन्होंने ही मुझे इस स्थान की सूचना दी थी, इनसे बात करेंगे। आपको ये सूचना कब मिली थी और फिर आपको क्या लगा अभी तक की जानकारी में कि प्रशासन का, पुरातत्व विभाग का क्या रुख है?
भैया इस विषय को लेकर यहाँ से ग्रामीण जो थे वो बहुत परेशान थे। उन्होंने लगा कि नहीं अपन इसको मीडिया के माध्यम से इसको अपन गाँव अधिकारियों को अवगत कराए, लेकिन इस माध्यम से ये आए थे मेरे पास। तीन माह पहले मैंने कोशिश भी करी थी, लिंक के माध्यम से चलाई, इसका प्रचार भी करा था। उसके बाद ज़िले से कुछ अधिकारी आए भी थे, लेकिन उन्होंने यहाँ के कुछ शिक्षित पढ़े लिखे लड़कों ने यहाँ तक कि वन एट वन पे एक सौ इक्यासी पे भी शिकायत की, कलेक्टर महोदय को भी इस बारे में अवगत करा दिया है, लेकिन वो अपील से अपील कर रहे हैं, आवेदन पे आवेदन दे रहे हैं, लेकिन इस ओर प्रशासन इस यहाँ जगह की ओर ध्यान नहीं दे रहा है।
तो आपने देखा कि एक मंदिर अयोध्या में राम मंदिर जो जन्म स्थल है, वहाँ बनाने के लिए सत्तर साल तक देश लगा रहा, तंत्र लगा रहा, सियासत भी बहुत हुई। भगवान यहाँ भी हैं लेकिन ध्यान नहीं है। कब जागेगा प्रशासन, कब जागेगी जनता, कब जागेंगे जिम्मेदार, ये एक बड़ा सवाल है। तो आज के Incredible Alirajpur में इतना ही। अगले फिर किसी सफ़र में चलेंगे और आपको बताएंगे अलीराजपुर ज़िले के रोचक स्थल। बने रहिएगा अलीराजपुर लाइव के साथ।